एक बहुत अच्छा उपक्रम है भारस सरकार का और गौर्मन जॉब नॉर्मली हम लोग वीडियो के तुरू कवर करते हैं ताकि आपको इंफोर्मेशन मिलती रहे हैं टाइम टू टाइम और यह जो पीडियाफ आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं यह आपको यह तो हैं बट हम लोग इस वीडियो में सिर्फ कवर करेंगे ट्रेनी ओफिसर लॉओ ट्रेनी ओफिसर लॉओ जैसे कि आपको मैंने भी बताया इसका पेस्केल बहुत अच्छा है 50,000 से 3% 3% का मतलब होता है एवरी यह 3% इंक्रीज होगा 50,000 बेसिक सैलरी होगी और 1,60,000 50,000 to 1, 1,60,000 का अपका पेस के लोगा तो एप्रॉक्सिमेटली हम लोग मान सकते हैं 1,00,000 ब्राइब करेंगे आप लगबग तो लगबग 12,00,000 पर एनम के अपकी सैलरी होगी टोटल पोस्ट है 3 और यहां पर एक इंपोर्टेंट बात है कि फ्रेशर कैन आल्सों अप्लाई फ्रे यह की यह फाइव यह की और साट परसेंट आपके मार्क्स हैं अब साट परसेंट में आपको मैं पहली बता चुका हूं कि साट परसेंट का मदलब 59.99 नहीं होता है only 60% will be counted as a 60% यह कहीं बार कमेंट सेक्शन में आता भी है तो trainee manager law के लिए इसमें क्या qualification है additional वो हम देखते हैं बाकी तो मैंने आपको पता दिया इसमें एक catch है सिर्फ कि अगर आप trainee officer law के रूप में आप चाहते हैं apply करना तो trainee officer law को CLAT 2022 आपने दिया हुआ हुआ है तो आप इसमें apply कर सकते हैं और eligibility क्या है सपोज आपने CLAT भी दिया उसके बाद eligibility क्या है या तो आपने उससे ज़्यादा लिये हूँ या general category के लिए 40% और reserve category के लिए 30% marks आपने gain किये हूँ तो आप eligible है यहाँ पे apply करने के लिए eligible होने के लिए सिर्फ दो condition है आपने LLB की हो और आपने CLAT का 2022 जो कि जून में हुआ था exam इसमें लिखका हुआ है notification में notification आप proper पढ़ लिजेगा date of opening of online 5 January से खुल गया है last date apply करने की 25 January है तो 25 January तक आप apply कर सकते हैं अगर आप interested है तो इस PDF को आप download कर सकते हैं हमारे telegram channel के तुरू और बाकि अगर किसी प्रकार के आपकी कोई query है तो जुरूर बताइएगा comment section के तुरू और इसी प्रकार के recruitment के लिए जुड़े रही है तक्षिया लोग के साथ में धन्यों